नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदी वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से उच्चतर माध्यमिक कक्षा के पाठ्यक्रम वेदाध्ययनम के अंतर्गत 21वें पाठ अक्षसूक्तम के भाग चार के अध्ययन के लिए आपके मध्य उपस्थित हूँ। इस पाठ में हम अक्षसूक्त से संबंधित विषय वस्तुओं का सार रूप से अध्ययन करेंगे। ऋग्वेदे अक्षसूक्तेन अक्षसंज्ञकः देवः अभीष्ट सिद्ध्यर्थम प्रार्थ्यते। जैसा कि आपने पूर्व भाग में पढ़ा, अक्षसूक्त के अंतिम मंत्र में अक्ष क्रीडक जो कितव है, वह अक्ष से प्रार्थना करता है देव के समान। कहता है, यक्ष, मैं आपको प्रणाम करता हूँ, आप हमसे दूर रहें, आप अपना क्रोध शांत करें और हमारे जैसा समाज का कोई अन्य व्यक्ति आपके अंतः में, आपके मोहपाश में न बंधे। तो ऐसी प्रार्थना अंतिम मंत्र में आई थी, उसी की चर्चा इसमें सार रूप में किया गया है। कितव जो द्यूत क्रीडक है, वह अपने कल्याण हेतु अक्षदेव से प्रार्थना करता है, कहता है, सामाजिकानाम कुरीतीनाम मरणवेषु वर्तमानानाम मानवेषु वर्तमानानाम दुर्वसनानाम च संपूर्णतः नाशाय अस्य सूक्तस्य आरंभः। इस सूक्त का संकलन, इस सूक्त का आरंभ समाज में प्रचलित कुरीतियों तथा मानवों में वर्तमान में जो दुर्व्यसन व्याप्त है, उसके संपूर्ण नाश के उद्देश्य से ही इस सूक्तों का संकलन ऋषियों ने किया है। समाजेषु यदा भोगविलासानां तथा शक्तेः उदयः जायते तत्समकालात् एव द्यूतक्रीडायाः अपि महान प्रचारः प्रचारश्च परिलक्ष्यते। समाज में जब भोग विलास इत्यादि बढ़ बढ़ते हैं और भोग विलास इत्यादि की शक्तियां उदित होती हैं, उसी समय द्यूत क्रीड़ा का भी प्रचलन महान रूप से, वेग रूप से, अति विस्तार रूप से समाज में प्रचलित होता है।
ऋग्वेदीय युगे द्यूत क्रीड़ा आसीत्, समाजस्थो महान व्याधि। ऋग्वैदिक काल में द्यूत क्रीड़ा समाज के बहुत बड़ी पीड़ा के रूप में थी। इदम अक्षसूक्तम यद विषयम एव आलोचयति। यह यह अक्षसूक्त इन्हीं विषयों की चर्चा अच्छे तरह से करता है। इदमेव सूक्तम अंते कृषि एव करणीया इति उपदिशति। यही सूक्त अंतिम के भागों में सर्वदा कृषि कर्म करो, द्यूत क्रीड़ा मत करो, कृषि कर्म करो, कृषि से उपार्जित धनों से परिवार का संचालन करो इत्यादि उपदेश करता है। द्यूत क्रीडायाः दुष्परिणामो ही लोके दूतासक्तः जनः निन्द्यः। द्यूत क्रीड़ा का सबसे बड़ा दुष्परिणाम यह है कि जो द्यूतासक्त व्यक्ति होता है, जो जुए के क्रीड़ा से आसक्त व्यक्ति होता है, वह समाज के द्वारा निंदनीय होता है, समाज उसकी निंदा करती है। तस्य पत्नी श्वश्रूः अन्ये च शुभाकांक्षिणः तस्मै द्विषन्ति। उसकी स्वयं की भार्या, पत्नी, उसकी सास और अन्य परिवार के जो उसको प्रिय करने वाले, प्रेम करने वाले, उसका हित चाहने वाले सभी लोग उससे द्वेष करते हैं। तम प्रति कोपि दयाभावम न प्रदर्शयति। कोई भी उसके प्रति दया भावना प्रकट नहीं करता, उसके लिए कोई दयालु नहीं होता। बहुमूल्योपेतः स्थावरः अशवः इव प्रियपात्रं न भवति। उपमा के रूप में कहा जाता है कि जैसे अत्यंत मूल्यवान अश्व भी वृद्ध होने के बाद वह अपने ही स्वामी का प्रिय पात्र नहीं रह जाता, उसी प्रकार द्यूत क्रीड़ा शक्ति व्यक्ति भी समाज में किसी का भी प्रिय पात्र नहीं होता। स स्वपत्नीमपि द्यूत क्रीडायां पणरूपेण स्थापयति। वह इतना द्यूतासक्त हो जाता कि कभी-कभी अपनी पत्नी को भी जुआ में शर्त के रूप में रख देता। अस्य पत्नी गृहं च दृष्ट्वा द्यूतोन्मत्तः जनः खेदं करोति। अपरस्य पत्नीं कहा, दूसरे के सुखी पत्नी और दूसरे के सुसज्जित घरों को देख करके द्यूतोन्मत्त जो एक विशिष्ट जुआरी है, द्यूत खेलने वाला है, वह पश्चाताप करता है। यदा द्यूतकारः तस्य धनराशिं पणरूपेण प्रतिज्ञाय अपि तान् प्रदातुं नेच्छति, तदा सज्जनैः रज्जुभिः बद्धः स राजसमीपं नीयते। कहा, जब वह द्यूत क्रीड़ा करने वाला द्यूतोन्मत्त व्यक्ति अपनी धनराशि को जो शर्त के रूप में हार जाता है, हारने के बाद भी अथवा जीत जाता है, जीतने के बाद भी जब वह उसको प्राप्त नहीं करता या अन्य द्यूत क्रीड़क उसको नहीं देते हैं या वह दिए जाने के बाद भी उसके रोके जाने के बाद भी परिवार के लिए, परिवार पुरुषों के द्वारा उस धनराशि को रोकने के बाद भी वह उसमें इच्छित नहीं होता, वह द्यूत क्रीड़ा से हटना नहीं चाहता। तदा स्वजन ही रज्जु भी बद्धा सह राज समीपम नीयते। तब ऐसे द्यूतासक्त व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति अपने ही परिवारों के द्वारा या राजा परिवार के द्वारा, राजा के व्यक्तियों के द्वारा रस्सियों से बांधकर राजा के समीप लाया जाता है। तदा तदीयाम दुर्दशाम परिपश्यन् स्वतंत्र अपि करुणान्न करोति। उस समय उसके उस दुर्दशा को देखते हुए उसके स्वयं के पारिवारिक लोग भी उस पर दया नहीं करते। तम च परिचायितुम न इच्छति और राजा के द्वारा परिचय हेतु बुलाए जाने के बाद भी उसके स्वयं के घर के लोग भी उसका परिचय करने में नहीं इच्छा रखते, अतः उससे किसी प्रकार का संबंध नहीं बताते हैं। ऐसी दुर्दशा द्यूत क्रीड़ा सक्त व्यक्ति की सहज रूप से हो जाती है। अस्मिन् सूक्ते द्यूत क्रीडायाः प्रभावः प्रदर्शितोऽस्ति। मूल रूप से इस संपूर्ण सूक्त में अक्ष क्रीड़ा का जो दुष्परिणाम है, वह प्रदर्शित किया गया है, वह बतलाया गया है। अक्षसूक्ते कितव नामकः कश्चित् अक्षक्रीडायां मत्तः आसीत्। इस अक्षसूक्त में कितव संज्ञक कोई व्यक्ति जुआरी द्यूत क्रीड़ा में, अक्ष क्रीड़ा में मदमस्त था। सः बहुवारं पराजितः भूत्वा अपि न तस्याः आसक्तेः मुक्तः। वह जुए के खेल में अनेक बार पराजित होता हुआ भी उस मोहपाश से निकल नहीं सकता था। वह उससे मुक्त होना नहीं चाहता था। अद्य जेष्यामि इति चिंतयन् द्यूतं क्रीडित्वा यद्यपि जयति, परंतु दिनान्ते सः सर्वशून्यः दरिद्रः भिक्षुकः इव गृहं प्राप्य अग्निसमीपवर्ती स्थानम आश्रयति। मंत्र में कहा गया या सूक्तों में मंत्र के रूप में विचार किया गया कि जुआ खेलने वाला व्यक्ति प्रतिदिन चिंतन करता है, आज मैं जीतूंगा, आज मैं अवश्य रूप से जुए में जीतूंगा, ऐसा सोचता हुआ जुआ खेलता है और यद्यपि स्वल्प काल के लिए, थोड़े समय के लिए थोड़ा धनराशि या थोड़ा और कुछ जीतता भी है, किंतु दिन के अंत में संपूर्ण दिन भर खेलने के पश्चात वह सब कुछ लुट गया हो जैसा, सर्वनाश हो चुका हो, ऐसा होते हुए दरिद्र भिक्षुक के समान घर आकर के अग्नि के समीप स्थान प्राप्त करके आश्रय लेता है।
पुनः हम अक्ष सूक्त के स्वरूपों के बारे में पढ़ेंगे। मानवेषु सामाजिक दुर्व्यवहाराणां निराकरणाय सूक्तानि वेदे संकलितानि भवन्ति। वेदों में सूक्तों का संकलन, मानव समाज के दुर्व्यवहारों के ऐसे सूक्तों का संकलन, इस प्रकार के जो सूक्त हैं, इन सूक्तों का संकलन मानव समाज में व्याप्त मानव सामाजिक दुर्व्यवहारों के नाश के लिए, उनके निराकरण के लिए किया जाता है। अक्षसूक्तमपि एतादृशम एकं सूक्तं यत्र अक्षक्रीडायाः दुष्परिणामो वर्णितो वर्तते। इसी श्रृंखला में अक्षसूक्त भी ऐसा ही एक मानव समाज के दुर्व्यवहारों को हटाने के उद्देश्य से संकलित किया सूक्त है। इस सूक्त में अक्ष क्रीड़ा के दुष्परिणामों का सम्यक रूप से वर्णन किया गया है। अक्ष सूक्त में अक्ष का स्वरूप प्रमाणित रूप से बतलाया गया है। अक्षः द्यूत क्रीडायाः देवता रूपेण अस्मिन् सूक्ते परिचीयते। अक्ष जो है, जो जुए का पाशा होता है, वह द्यूत क्रीड़ा से संबंधित देवता के रूप में इस सूक्त में परिचित किया गया है। सह देवः अक्षम तथा श्रद्दधति यथा शिल्पकारः स्वोपकरणानि श्रद्दधति। वह अक्ष संज्ञक अक्ष का देव अपने संपूर्ण अक्षपासों को, अक्ष चक्र को, द्यूत चक्र को उतनी श्रद्धा से अपने पास रखता है जैसे कोई शिल्पकार अपने शिल्प क्रिया से संबंधित उपकरणों को रखता है, उपकरणों को श्रद्धा करता है। उसी प्रकार अक्ष चक्र से अक्ष रूपी पाशा रूपी जो देव है, वह अपने चक्रों से श्रद्धापूर्वक प्रेम करता है। अक्षः कस्यापि फलस्य बीजात् निर्मीयते। अक्ष का स्वरूप हम इस चर्चा से जानेंगे। अक्ष क्या है? अक्ष जो द्यूत क्रीड़ा, जुआ क्रीड़े की पाशा होते हैं, उसको अक्ष कहा जाता है। वह किसी फल विशेष के बीज से बनाया जाता है। अयम धूसरवर्णीयः भवति, यह धुंधले वर्ण का होता है। एवं कस्मिंश्चित् पात्रे संस्थाप्य हस्तैः तस्य चालनं कृत्वा क्रीड़ा चाल्यते। उस पाशे को किसी पात्र में रख करके हाथ संचालन करते हुए द्यूत क्रीड़ा किया जाता है। अक्ष क्रीड़ा ही गर्हितं कर्म, यह अत्यंत दुष्कृत कर्म है। समाज में दुष्परिणाम प्रदान करने वाला, समाज में दूषित क्रीड़ा यह है। मनुसंहिता में भी जहाँ राजधर्म के प्रसंग की चर्चा आती है, उसमें येषां दशानां कामज व्यसनानाम उल्लेखः प्राप्यते, तत्र अक्षक्रीड़ा उल्लिखिता अस्ति। मनुस्मृतिकार आचार्य मनु ने राजधर्म के प्रसंग में काम से उत्पन्न होने वाले दुर्व्यसन रूपी दशाओं का जहां उल्लेख किया, उन्हीं उल्लेखों के क्रम में अक्ष क्रीड़ा का भी उल्लेख प्राप्त होता है। यथा मृगयाक्षः सुरापानम दिवास्वप्नः स्त्रियो मदः तौर्यत्रिकं वृथाट्या च कामजो दशको गुणः।
ऐसा मनुस्मृति में प्राप्त होता है। अस्मिन् अक्षसूक्ते मूलतः अक्षक्रीडायाः कुफलम एव उक्तम। इस अक्षसूक्त में संपूर्ण रूप से अक्ष क्रीड़ा के द्वारा, जुआ के द्वारा होने वाले दुष्परिणामों को ही प्रतिपादित किया गया है। अस्मिन् सूक्ते कितवस्य जीवनम कथम भवति इति उक्तम। इस सूक्त में जो जुआ खेलने वाला व्यक्ति होता है, उसका जीवन कैसे दुर्दशामय होता है, वह प्रतिपादित किया गया है। या कितवस्य स्त्री भवति, सा यद्यपि अक्षक्रीडनात् पूर्वं कलहं न कृतवती। जो उस जुएरी की, उस अक्ष क्रीड़ा करने वाली की स्त्री होती है, वह यद्यपि अक्ष क्रीड़ा से पूर्व जब वह जुआ नहीं खेल रहा होता, उस समय उससे कभी कलह इत्यादि, वृथा झगड़ा इत्यादि नहीं करती। कितव मित्राणां कृते अनुकूला एव आसीत। उसके संबंधित सभी मित्रों के प्रति भी वह अनुकूल रही थी, परंतु अक्ष क्रीडनात् परम सैव अनुकूला स्त्री परित्यक्ता भवती। क्यों? किंतु वही अनुकूला स्त्री जो अक्ष क्रीड़ा के पूर्व अत्यंत प्रिया थी, वह अत्यंत प्रिया ही जुआ खेलने के पश्चात जुआ से हुए दुष्परिणामों के कारण वही उसके पूर्व प्रेमिका, पूर्व कांता, पूर्व प्रिया स्त्री के का परित्याग उसके द्वारा किया जाता है। कितवस्य श्वश्रूः अपि तम निवारयति, उसकी सास इत्यादि भी उसको हटा देते हैं, उससे दूरी बनाते हैं। जायापि सदैव दुखिता भवति, उसकी धर्मपत्नी भी सर्वदा दुखी रहती है। यथा कितवस्य प्रतिकूला अवस्था जायते तथैव तस्य भार्यायाः अपि। जिस प्रकार जुआरी की प्रतिकूल अवस्था हो जाती है धन के अभाव में, उसके कारण उसी प्रकार उसकी पत्नी की भी दुर्दशा हो जाती है। अक्षस्य कानिचन विशेषणानि अपि सन्ति। इस द्यूत के कुछ विशेषण भी हैं, वे इस प्रकार हैं। द्यूत को अंकुशी कहा गया है। अंकुशिनः इव ऐसा मंत्र में आया था। अंकुश कहते हैं हाथी चलाने वाले व्यक्ति के पास जो अस्त्र रहता है लौह रूपी, उसको। तो यह दूत भी, यह अक्ष भी उसी के समान कहा गया है, क्योंकि उसी के समान यह अपने क्रीडकों के ऊपर अनुशासन करता है। नितोदिनः, यह अश्व को चलाने वाले जो व्यक्ति होते हैं, वे जिस प्रकार अश्व को चलाते हैं, घोड़े को चलाते हैं, उसी प्रकार अक्ष को भी कहा गया, क्योंकि वह भी अपने क्रीड़क व्यक्ति को उसी प्रकार संचालित करता है। इसको एक विनाशी भी कहा जाता है। ये अक्षाः विनाशिनः भवन्ति। अक्ष जो हैं वो विनाश प्रदान करने वाले होते हैं, विनाश करने वाले होते हैं। और संतापदाः पुत्रतुल्य धनदाः, संतापदाः उक्तमस्ति अक्षस्य कृते। अक्ष को संताप देने वाला बताया गया है, दुख देने वाला बताया गया है। और पुत्र तुल्य धनदाः, जिस प्रकार पुत्र के द्वारा धन की प्राप्ति होती, उसी प्रकार इसको भी कहा गया धन का दायक। या कभी-कभी अत्यंत धन प्रदान कर देता, किंतु सर्वदा धन प्रदान नहीं करता।
एवं भूताः अक्षाः भवन्ति। अक्ष ऐसे प्रकार से होते हैं, इन विशेषणों से युक्त अक्ष होते हैं। न केवलम एवं अपि अपितु अंगार सदृशाः भवन्तः सन् कितवानां हृदयं दहन्ति। केवल इतना ही नहीं, अपितु वह जलते हुए अंगार के सदृश, जलती हुई लकड़ी के समान, वह जिस प्रकार जलते हुए लकड़ी पर कुछ पड़ जाने से उसको भी जला देता है, उसी प्रकार वह जलते हुए अंगार के समान जुआ खेलने वाले व्यक्ति के हृदय को जला देता है। राजा पितान अवज्ञान न करोति, राजा भी ऐसे द्यूत की अवज्ञा नहीं करता, अर्थात बड़े बड़े राजा भी इस द्यूत क्रीड़ा में आसक्त रहे हैं। ततः कितवानाम का स्थिति भवति इति विचार्यते। तो ऐसी स्थिति में जो द्यूत क्रीड़ा करते हैं, उनकी दुष्परिणाम क्या होती, उनकी अगली स्थिति क्या होती, वह अग्रिम में विचार किया जाता है। ये कितवाः भवन्ति, तेषां स्त्रियः दुःखिताः भवन्ति, कितवश्च ऋणदातुः बिभेति, कितवः रात्रौ अन्यस्य गृहं प्रविशति चौरार्थं, कितवः स्वस्य स्त्रियं गृहवैभवम् अन्यस्य भार्यां गृहवैभवं च दृष्ट्वा दुःखिता भवति, एवं कितवस्य जीवनं चलति। ततः इस प्रकार इसमें बताया गया कि जो द्यूत क्रीडक होते हैं, उनकी स्त्रियाँ दुखित होती, वह स्वयं भी ऋण देने वाले लोगों से डर डर के छुपता है और रात्रि में धन के लिए दूसरे के घरों में चोरी करने हेतु प्रवेश करता है और वह अपने दुखी गृह को, दुखी स्त्री को देखता हुआ और दूसरे के सुखी स्त्रियाँ को, सुखी गृहों को देखता हुआ दुखित होता है और अपने जीवन का संताप करता है। ततः अक्षसूक्तस्य द्वादश चतुर्दशयोः मंत्रयोः अक्षान् प्रति कितवानां प्रार्थना ज्ञापनम् अस्ति। बारहवें और चौदहवें मंत्र में अक्ष के प्रति प्रार्थना किया जाता है कि हे अक्षदेव, हमें आप दूर करें, हमें आप अपनी मोह माया से दूर रखें। और तेरहवें मंत्र में अक्ष क्रीड़ा मत खेलो, अक्ष क्रीड़ा को छोड़ करके कृषि कर्म इत्यादि करो, ऐसा सदुपदेश प्राप्त होता है। इस प्रकार आपने अक्षसूक्त का सम्यक अध्ययन किया। धन्यवाद।